Hello everyone, welcome back to our channel Bio Verse the universe of biology. और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका C S I R NET J R F का जो exam अभी अभी हुआ है वो उतना अच्छा नहीं हुआ, आपको समझ में आ रहा है कि हाँ मतलब आप बहुत बड़े मार्जिन से भी पीछे हैं और आपका ये सेकंड या थर्ड अटेम्प्ट है, ठीक है, तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। हाँ, आपके पास फिर से और छः महीने देकर तैयारी करने का ऑप्शन तो हमेशा है, लेकिन उसके अलावा क्या-क्या ऑप्शंस हैं, क्योंकि हम जैसे मतलब लोगों की एक प्रॉब्लम होती है ना कि अगर हमें बार-बार फेलियर मिलता है तो हमारा उस चीज़ से मन उठ जाता है, ठीक है, या फिर फैमिली प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, फैमिली प्रेशराइज करती है कि अभी नहीं हुआ, अभी नहीं हुआ, या फिर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, ठीक है, बहुत तरह की दिक्कतें सामने आ सकती हैं किसी एक एस्पिरेंट के। तो मैं कुछ आपको आज थोड़े बहुत ऑप्शंस दे, देने की कोशिश करूँगी कि जिससे आप थोड़ा अपना माइंड क्लियर कर सकें और आपको थोड़ा इंसाइट मिले कि आप क्या-क्या कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आपके पास अनदर अटेम्प्ट का ऑप्शन तो हमेशा खुला हुआ है, ठीक है। अगर आप एक मतलब फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग फैमिली से आते हो, आपके ऊपर फैमिली का प्रेशर नहीं है, आपको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एक्स्ट्रा नहीं है, तो आप बिल्कुल जी खोल कर और छः महीने अच्छे से तैयारी करिए और आपका दिसंबर में बाई मतलब आ, बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन आपके पास हमेशा अवेलेबल है। लेकिन अब हम उन बच्चों की बात करते हैं जिनके फैमिली उन्हें प्रेशराइज़ कर रही है या उन्हें फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम है और या फिर वो दो साल से ड्रॉप कर चुके हैं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। यहाँ पर हम एक पूरा होलिस्टिक अप्रोच लेकर चलेंगे, ठीक है। तो अगर आपने अभी जस्ट एमएससी कंप्लीट की है या आपका पहला ही अटैम्प्ट था, तो आप अपने आप को बिल्कुल यहाँ पर टाइम दे सकते हो। मैं यहाँ पर उन लोगों की बात कर रही हूँ जो ड्रॉपर्स हैं, ठीक है, जिनका एक साल या उससे ज़्यादा का ड्रॉप हो चुका है जेआरएफ निकालने के चक्कर में, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जिनका नेट कई बार क्लियर हो जा रहा होगा बट जेआरएफ उनका क्लियर नहीं हो पा रहा होगा, एक या दो पॉइंट से वो मिस कर दे रहे होंगे मार्क को, तो उनके लिए क्या ऑप्शन है, ठीक है। तो पहली बात तो पहला ऑप्शन तो ये है कि अगर आप C S I R J R F clear करने में असमर्थ हो रहे हैं कई बार, तो आपके पास और भी जे आर एफ का यहाँ पर ऑप्शन है। I am sure आप जानते होंगे I C M R J R F, D B T J R F etcetera. तो आप वहाँ से भी अगर जे आर एफ क्वालिफाई हो जाते हो तो आपके पास पी एच डी में एडमिशन लेने का ऑप्शन है स्टाइपेंड के साथ, ठीक है। और फिर उसके बाद में सेकंड ऑप्शन क्या है, गेट का ऑप्शन हमेशा रहता है। अगर आप गेट क्लियर कर लेते हो तो आप आई आई टीज़ से जाकर पी एच डी कर सकते हो, ठीक है। वो आपको फेलोशिप देंगी, आई आई टीज़ भी आपको फेलोशिप देंगी जे आर एफ के बराबर ही।
अब यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या आता है? थर्ड ऑप्शन है कि जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, ठीक है, जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं या फिर स्टेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, वो अपना अलग से exam कंडक्ट करती हैं, ठीक है। जे आर एफ वाले बच्चों का अलग exam होता है, उनका सिर्फ इंटरव्यू होता है, और जो non J R F non NET बच्चे हैं उनका यहाँ पर exam प्लस इंटरव्यू होता है। तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में ये चीज़ होती है और अगर आप ये क्लियर कर लेते हो तो फिर यूनिवर्सिटी आपको खुद फंडिंग देगी, आपको पे करेगी, ठीक है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि अभी ये जो टाइम चल रहा है इसमें बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ अभी ओपन करने वाली हैं अपनी वैकेंसीज़ को, तो आप यहाँ पर ट्राई करिए, आप इंस्टीट्यूशंस का जो है exam दीजिए, ठीक है। अगर आप exam देते हैं तो आपका वहाँ पर क्लियर हो जाता है तो एडमिशन ले लीजिए, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। और साथ ही साथ आपको ये बात ध्यान रखनी है कि मान लीजिए आपने एडमिशन लिया यहाँ पर विदाउट जे आर एफ, कोई बात नहीं, आपने विदाउट जे आर एफ यहाँ पर एडमिशन ले लिया, ठीक है, और आपने दिसंबर वाला अटेम्प्ट दे दिया और आपका जे आर एफ क्लियर हो गया, ठीक। तो आप अपने इसको नॉन जे आर एफ वाले स्टाइपेंड को जे आर एफ में कन्वर्ट करवा सकते हैं। मतलब कि अभी तक आपको जब आप जे आर एफ नहीं थे तो आपको यूनिवर्सिटी फेलोशिप दे रही थी, लेकिन अब आप जे आर एफ हो गए हैं तो आपकी फेलोशिप गवर्नमेंट से आएगी, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि मैं बिना J R F P H D में एडमिशन ले ले रही हूँ तो मेरा फिर अगर बाद में जे आर एफ हो जाएगा तो मेरा कुछ घाटा है, ऐसा कुछ नहीं है। जब भी आपका जे आर एफ हो जाए तो आप उसको एक्टिवेट करवा सकती हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका जो है कुछ फाइनेंशियल जो इश्यूज़ हैं आपके वो भी सॉल्व होते रहेंगे और साथ-साथ में आपकी पीएचडी भी स्टार्ट हो जाएगी, आपका टाइम नहीं वेस्ट होगा। और आप अगर जे आर एफ के लिए मतलब इतने डेडिकेटेड रहेंगे तो आपका दिसंबर में या फिर, फिर फर्दर जब भी आपका जे आर एफ होता है तो आपको उसकी फेलोशिप भी अवेल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरह से आपका टाइम नहीं वेस्ट होगा, आपके एफर्ट्स नहीं वेस्ट होंगे और आप पे एक्स्ट्रा प्रेशर जो है वो चीज़ भी आपकी कम हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको नॉन नेट, ठीक है, non NET non J R F, ये जो सीट्स होती हैं यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है, इनके बारे में और जानकारी चाहिए और रेगुलर अपडेट्स चाहिए तो यूट्यूब पे बहुत अच्छे अच्छे चैनल्स हैं जो रेगुलर अपडेट्स डालते हैं, तो आप उन चैनल्स को फॉलो करिए जहाँ पर रेगुलर अपडेट आता है और वो सर लोग जो है गाइड भी आपको करते हैं बहुत सारी चीज़ों में कि आपको कैसे अप्रोच करना चाहिए एडमिशन के लिए और बाकी जो भी चीज़ें लगती है एडमिशन के लिए, एस ओ पी लगता है या फिर रिसर्च प्रपोजल लगता है, गाइड को कैसे चुनें, ये सब चीज़ों के लिए भी सर बहुत अच्छे से बताते हैं। बहुत सारे चैनल्स हैं, उसमें से मैं दो चैनल्स का आपको नाम यहाँ पर दे रही हूँ और उनका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी मेंशन कर दूँगी जिससे आप आराम से जान सकें, ठीक है। तो पहला चैनल है जिसे मैं पर्सनली भी बहुत फॉलो करती हूँ, the scientific guru, ठीक है।
सर जो है यहाँ पर खुद भी पीएचडी हैं और सर यहाँ पर हर एक जो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन का अपडेट यहाँ पर देते हैं। तो अगर आप मैटर नहीं करता, आप लाइफ साइंस से हो, मैथ्स से हो, फिज़िक्स से हो या फिर आर्ट्स से भी हो, तो यहाँ पर आपको अपडेट्स हमेशा मिलेंगी। और एक चैनल का नाम है the constance mind, ठीक है, मैं दोनों चैनल लिंक कर दूँगी। यहाँ पर अपडेट्स आते रहते हैं जब भी किसी यूनिवर्सिटी में, किसी इंस्टीट्यूशन में यहाँ पर आएगा आपका वैकेंसी कि जेआरएफ की आ, अलग से पोस्ट आएगी। अगर आप जेआरएफ हो तभी भी आप फॉलो कर सकते हो ये दोनों चैनल, और नॉन नेट नॉन जेआरएफ की भी अलग से आती है, ठीक है। तो आप यहाँ पे सब चीज़ों से अपडेट रहिए और आप बिल्कुल ये मत सोचिए कि अगर आपका जेआरएफ नहीं हुआ है और आप पीएचडी में एडमिशन ले रहे हैं तो इसमें कोई बुरी बात है, क्योंकि आपको स्टाइपेंड से मतलब है, जेआरएफ के तमगे से आपको कोई मतलब नहीं है। मेन एम आपका स्टाइपेंड है, ठीक है, कि आपको अपनी पीएचडी के लिए फंडिंग मिले। और हाँ, नेट का इम्पोर्टेंस मैं मान रही हूँ, नेट का इम्पोर्टेंस ये मान रही हूँ क्योंकि नेट जो है आपको एलिजिबल करता है असिस्टेंट प्रोफेसर के exam के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ कोशिश करिए कि हो जाए, वरना अगर आपको जो है स्टाइपेंड आपको इस तरीके से भी मिल सकता है। तो ये था थोड़ा सा इंसाइट। और अगर आप लोगों को और ऐसी वीडियोस चाहिए कि मतलब कैसे कैसे आपको प्रोसीड करना है, तो आप कमेंट सेक्शन में यस लिखिएगा, मैं और ऐसी वीडियोस बना दूंगी, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you.